हेलो दोस्तों, जैसा कि इससे पहले की वीडियो अगर आप सभी ने देखी होगी तो हम लोग 3 फरवरी 2023 को जो सीटेट का एग्जाम हुआ था उसमें हिंदी के जो क्वेश्चन पूछे गए थे उन सारे क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। और आज की इस वीडियो में 4 फरवरी 2023 को जो सीटेट का एग्जाम हुआ था उसमें हिंदी के जो क्वेश्चन पूछे गए उन सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो आप लोग बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप किए। और दोस्तों नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि सीटेट से रिलेटेड हर अपडेट हर वीडियो आपको टाइम पर मिले। स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से किस भाषा को अध्यापक की मदद से औपचारिक स्थितियों में सीखा जाता है? ऑप्शन ए दिया गया है प्रथम भाषा, बी है द्वितीय भाषा, सी है गृह भाषा, डी है मातृभाषा। तो दोस्तों द्वितीय भाषा को जो है अध्यापक की मदद से औपचारिक स्थितियों में सीखा जाता है। तो ऑप्शन बी में आप देख पा रहे हैं बी वाला द्वितीय भाषा, ये जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, रचनावादी उपागम संप्रेषणात्मक उपागम से इस मायने में भिन्न है कि यह मुख्यतः ऑप्शन ए में दिया गया है अर्थ पर बल देता है और अपेक्षा करता है कि नियम प्रक्रिया के दौरान सीखे जाएं। बी है नियमों पर बल देता है और अपेक्षा करता है कि अर्थ प्रक्रिया के दौरान समझे जाएं। सी है नियमों के प्रयोग और ज्ञान पर बल देता है। डी है ड्रिल और आदत निर्माण पर बल देता है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे रचनात्मक रचनावादी उपागम संप्रेषणात्मक उपागम से इस मायने में भिन्न है कि यह मुख्यतः जो है ऑप्शन ए आप देख पा रहे होंगे अर्थ पर बल देता है और अपेक्षा करता है कि नियम प्रक्रिया के दौरान सीखे जाएं। तो ये ऑप्शन ए वाला जो है ये करेक्ट आंसर होगा इसका। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, किसके अंतर्गत लोगों को सुझाव देने के बजाय सीधे सीधे कहा जाता है कि उन्हें क्या करना चाहिए? किसके अंतर्गत इसमें पूछा गया है। तो ऑप्शन ए है रचनात्मक उपागम, बी है आदेशात्मक उपागम और सी है वर्णात्मक उपागम, डी दोस्तों ये जो है मिस्टेक हो गया टाइपिंग में, डी आपका ये है संरचनात्मक उपागम। ठीक है, डी वाला जो है आपका ये ए में रचनात्मक उपागम है, बी है आदेशात्मक, सी है वर्णात्मक और डी आपका है संरचनात्मक उपागम। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना वो होगा बी वाला, यानी आदेशात्मक उपागम के अंतर्गत जो है लोगों को सुझाव देने के बजाय सीधे सीधे कहा जाता है कि उन्हें क्या करना चाहिए, किसमें, आदेशात्मक उपागम में। तो ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, यही रचनात्मक उपागम की अगर हम लोग बात करें जो फर्स्ट में दिया गया है, रचनात्मक शिक्षण एक ऐसी विधि है जिसे छात्र के पूर्व ज्ञान, आस्थाओं और कौशल को इस्तेमाल किया जाता है, किसमें, रचनात्मक उपागम है। तो जो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आदेशात्मक उपागम है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, जब आप किसी अभ्यास में या सामग्री में शिक्षार्थियों की आवश्यकता अनुसार आवश्यक परिवर्तन करते हैं तो इसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए दिया गया है अभिग्रहण, बी है अनुकूलन, सी है मूल्यांकन, डी है समीक्षा। तो दोस्तों देखिए, जब आप किसी अभ्यास में या सामग्री में शिक्षार्थियों की आवश्यकता अनुसार आवश्यक परिवर्तन करते हैं तो इसे जो है अनुकूलन कहा जाता है। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अभिग्रहण की अगर हम लोग बात करें जैसा कि ऑप्शन ए में दिया गया है, तो दोस्तों देखिए आसुबेल ने यह सिद्ध किया है कि अभिग्रहण जो है रट कर ही नहीं बल्कि समझ कर भी हो सकता है। और इसमें दो प्रकार का अभिग्रहण जो होता है, एक रट कर और दूसरा होता है अर्थपूर्ण अभिग्रहण यानी सीखना।
तो इससे रिलेटेड अभी ग्रहण से रिलेटेड भी अगर क्वेश्चन पूछे तो आप लोग उसे कर लेंगे। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, योगात्मक आकलन। ऑप्शन ए में दिया गया है निदानात्मक और उपचारात्मक है, बी दिया गया है विद्यार्थियों को प्रभावशाली प्रतिपुष्टि देता है, सी है शिक्षार्थियों की सक्रिय सहभागिता को स्वीकारता है, डी है शिक्षार्थियों के अधिगम और निष्पादन के बारे में बारे में निर्णय लेने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। योगात्मक आकलन पूछा गया है तो दोस्तों ये जो है निदानात्मक और उपचारात्मक है नहीं, विद्यार्थियों को प्रभावशाली प्रतिपुष्टि देता है नहीं, शिक्षार्थियों की सक्रिय सहभागिता को स्वीकारता है नहीं, शिक्षार्थियों के अधिगम और निष्पादन के बारे में निर्णय लेने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। तो ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। किसी उपागम के अंतर्गत किसी बच्चे को कई शब्दों की वर्तनी गलत लिखने के बावजूद भी उसके समग्र भाषा प्रयोग के लिए अच्छे अंक दिए जाते हैं। ऑप्शन ए में दिया गया है समग्र भाषा, बी है रचनावादी, सी है संप्रेषणात्मक, डी है व्यवहारवादी। तो दोस्तों देखिए समग्र भाषा के उपागम के अंतर्गत जो है किसी बच्चे को कोई शब्दों या कई शब्दों की वर्तनी जो है गलत लिखने के बावजूद भी उसके समग्र भाषा प्रयोग के लिए अच्छे अंक दिए जाते हैं। किसमें? समग्र भाषा। तो ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि 4 फरवरी 2023 को पूछे गए हैं और सारे क्वेश्चन पे आप लोग ध्यान दीजिएगा। दोस्तों देखिए यहाँ तक कि सीटेट में जो क्वेश्चन रिपीट होते हैं ना उनके ऑप्शन तक नहीं चेंज किए जाते हैं, तो आपको सभी क्वेश्चन बहुत अच्छे से तैयार करने हैं। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि हर स्टूडेंट तक जुड़ सक पहुँच सके और ज़्यादा से ज़्यादा जो है स्टूडेंट जुड़ सके। अगला क्वेश्चन आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जब हम किसी विशिष्ट सूचना को जानने के लिए कोई पाठ्य सामग्री पढ़ते हैं तो ये किस प्रकार का पठन कहलाता है? ऑप्शन ए दिया गया है सरसरी तौर पर पठन, बी है बारीकी से पठन, सी है एक्स्ट्रापोलेशन यानी पाठ्य के बाहर जाना, डी है विश्लेषण। यहाँ पे जब हम किसी विशिष्ट सूचना को जानने के लिए कोई पाठ्य सामग्री पढ़ते हैं तो किस प्रकार का पठन कहलाएगा? तो ये जो है बारीकी से पठन, ऑप्शन बी जो है ये इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों देखिए जब हम किसी विशिष्ट सूचना को जानने के लिए ना कोई पाठ्य सामग्री पढ़ते हैं तो ये जो है बारीकी से पठन कहलाता है। और पठन कौशल को जैसा कि मैंने इससे पहले भी कई क्वेश्चन इस टाइप से आया है तो मैंने बताया है, पठन कौशल जो है निम्न टाइप के होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सस्वर पठन है, मौन पठन है, गहन पठन है, व्यापक पठन, ये सारी चीज़ें हैं। किसमें है? ये पठन कौशल के हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दो उत्पादक भाषा कौशलों में कौन से शामिल हैं? दो उत्पादक भाषा कौशलों में कौन से शामिल है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए में दिया गया पठन और लेखन, बी है श्रवण और वाचन, सी है श्रवण और पठन, डी है वाचन और लेखन। तो दो उत्पादक कौशलों में कौन शामिल है? तो इसमें पठन और लेखन नहीं है, श्रवण वाचन, वाचन और लेखन। ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, प्रथम भाषा वह भाषा है जो बच्चे, ऑप्शन ए दिया गया है विशेष प्रयास करके अपने आसपास के परिवेश में अर्जित करते हैं, बी दिया गया है बिना विशेष प्रयास किया अपने आसपास के परिवेश से अर्जित करते हैं, सी है औपचारिक स्थितियों में सीखते हैं, डी है औपचारिक स्थितियों में अर्जित करते हैं। प्रथम भाषा वह भाषा है जो बच्चे बिना विशेष प्रयास किए जाने किए अपने आसपास के परिवेश से अर्जित करते हैं, अपने आसपास, ये जो है पॉजिटिव वर्ड है। ऑप्शन बी दोस्तों ये जो इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से कौन सा ध्वनि का उत्पादन और बोध है?
इसमें से पूछा गया है कि कौन सा ध्वनि का उत्पादन और बोध है, तो ऑप्शन ए में दिया गया है स्वर विज्ञान, बी है आकृति विज्ञान, सी है स्वनिकी और डी दिया गया है वाक्य विन्यास। ध्वनि का उत्पादन और बोध है तो दोस्तों ये स्वनिकी है। ऑप्शन सी जो है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, स्वर विज्ञान की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो दोस्तों स्वनिकी या स्वन विज्ञान भाषा विज्ञान की वह शाखा होती है जिसके अंतर्गत मानव द्वारा बोली जाने वाली ध्वनियों का अध्ययन किया जाता है। इसका यहाँ से भी क्वेश्चन किया गया है, अगर आपने पिछले शिफ्ट का पेपर देखा होगा तो, क्योंकि 28 दिसंबर से जो पेपर हुआ है सभी शिफ्ट का पेपर मैं सॉल्व करवा रही हूँ। अब ये लास्ट है, मतलब आ, कुछ ही शिफ्ट के पेपर बचे हैं क्योंकि 7 फरवरी को लास्ट पेपर हुआ था, तो बस कुछ पेपर आज हम लोग चार चार फरवरी को जो हुआ था वो तो सॉल्व कर ही रहे हैं। तो बहुत जल्द जो है ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। जो लोग नहीं देखे होंगे आप लोग ज़रूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपके लिए आने वाले जो अगस्त का एग्ज़ाम है इसमें काफ़ी हेल्पफुल होगा। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से कौन सा श्रव्य भाषिक ड्रिल का अंश नहीं है। इसमें पूछा गया है कौन सा श्रव्य भाषिक ड्रिल का अंश नहीं है, ये आपको बताना है। ऑप्शन ए दिया गया है विद्यार्थी आदर्श भाषा सुनते हैं, बी है विद्यार्थी संवाद की प्रत्येक पंक्ति दोहराते हैं, ये तो है, ये भी है। विद्यार्थी व्याकरणिक नियमों पर ध्यान देते हैं, और डी है विद्यार्थी ड्रिल प्रतिरूपों में विकल्प का अभ्यास करते हैं, ये भी है। तो आपसे नहीं पूछा गया है कि कौन सा भाषिक ड्रिल का अंश, श्रव्य भाषिक ड्रिल का अंश नहीं है, तो ये विद्यार्थी व्याकरणिक नियमों पर ध्यान देते हैं, ये नहीं होगा। तो ऑप्शन सी जो है दोस्तों ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा उपागम मुख्यतः प्रवाह को समुन्नत करता है। इसमें से पूछा गया है कौन सा उपागम मुख्यतः जो है प्रवाह को समुन्नत करता है। ऑप्शन ए में दिया गया है संरचनात्मक उपागम, बी है संप्रेषणात्मक उपागम, सी है व्यवहारवादी उपागम, डी है समग्र भाषा उपागम। दोस्तों देखिए संप्रेषणात्मक उपागम जो है मुख्यतः प्रवाह को समुन्नत करता है, तो ऑप्शन बी आप देख पा रहे हैं ये जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संरचनात्मक उपागम की अगर हम लोग बात करें तो इस उपागम के अंतर्गत एक संरचना में परिवर्तन आने से इसकी संपूर्ण व्यवस्था पर प्रभाव पड़ता है, इसका जो है यही अर्थ होता है। मैंने बताया है पिछला, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि अर्थ आधारित गतिविधि के अंतर्गत नहीं आएगी। तो पाठ के साथ अंतःक्रिया करना ये होगा, पूर्व ज्ञान का इस्तेमाल करना ये भी होगा, पढ़ना और फिर उसी का वृत्तांत दूसरों के सामने सुनाना ये भी होगा, प्रत्येक शब्द को पढ़ना ये दोस्तों नहीं होगा। तो ऑप्शन डी जो है ना ये इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा? ऑप्शन डी जो है ये इसका नहीं पूछा गया है, गतिविधि के अंतर्गत नहीं आएगा, तो ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, अधिगम योजना के बारे में क्या सही है। इसमें से पूछा गया है कि अधिगम योजना के बारे में क्या सही है। ऑप्शन ए दिया गया है लचीलापन का अभाव, ऑप्शन बी दिया गया अध्यापक केंद्रित, सी है बाल केंद्रित, डी है एक ही तरीके पर आधारित। अधिगम योजना के बारे में क्या सही है ये आपको बताना है। तो लचीलापन का अभाव, अध्यापक केंद्रित, बाल केंद्रित, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से रिपीट होता रहता है। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन और आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, गलतियों का विश्लेषणात्मक अध्ययन क्या कहलाता है। गलतियों का विश्लेषणात्मक अध्ययन क्या कहलाता है? ऑप्शन ए त्रुटि विश्लेषण, बी है तुलनात्मक विश्लेषण, सी है वाक्य विश्लेषण, डी है शब्द विश्लेषण। नहीं, ये जो है त्रुटि विश्लेषण कहलाता है। ऑप्शन ए जो है ये इसका करेक्ट आंसर होगा।
तो दोस्तों ये थे 4 फरवरी 2023 को पूछे गए सारे क्वेश्चन hindi pedagogy को, जिसे हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। और अब अगली वीडियो में नेक्स्ट शिफ्ट का जो पेपर है उसे सॉल्व करेंगे। तो आप लोग इसी तरह बने रहिएगा चैनल पर। आपको सभी सब्जेक्ट का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, यानी जो ऑनलाइन हुआ था 28 दिसंबर से लेकर के 7 फरवरी तक, उन सारे क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। बस आप लोग इसी तरह अपना लव और सपोर्ट बनाए रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.